राजनीति विज्ञान प्रकृति और स्वरूप, परिभाषा, कार्यक्षेत्र, दायरा आदि जानने के बाद थोड़ा सा हम इसके प्रकृति पर जाएँ। प्रकृति का अर्थ है nature nature of political science. क्या है राजनीति विज्ञान, है क्या, उसका विषय क्षेत्र क्या है, ये तो हम समझ गए। पर अब हम थोड़े दूसरे बिंदु पर आते हैं जिसके आधार पर यह निष्कर्ष निकालना है कि हर विषय का एक अपना स्वरूप होता है, हर विषय की एक अपनी आत्मा होती है, अपनी भाषा होती है हर विषय की। ऐसी राजनीति विज्ञान भी अछूता नहीं है। सवाल ये उठता है कि किस आधार पे कि हमको निष्कर्ष निकालना है कि राजनीति विज्ञान विज्ञान है या कला है, और या दोनों हैं। क्या यह विज्ञान है, science? Is political science science? Is political science an art subject और is it both? It's a combination of both. ये एक समस्या सामने है जिस पर थोड़ा सा कहना, चर्चा करना जरूरी है। जो राजनीति विज्ञान वेत्ता हैं उनमें बहुत गहन मतभेद है, विरोधाभास है, विचारों में समानता नहीं है, और परिभाषा जैसे बहुत सारी परिभाषाएं हैं, ऐसे बहुत सारे विचार भी इसको लेकर हैं। और इसमें जो मूल रूप से कुछ लोग तो इसे कहते हैं कि ये सर्वोच्च विज्ञान है, it is the best science और प्योर साइंस है, पूर्ण विज्ञान है, कंप्लीट साइंस है। और साइंस कहने वालों में बड़े-बड़े विद्वान हैं जिसमें Aristotle, Bodin, Hobbes, Montesquieu, Bluntschli, Harold Laski, Garner, Willoughby, इतने बड़े-बड़े विचारकों ने कहा है कि POLITICAL SCIENCE या राजनीति विज्ञान एक विज्ञान है। अरस्तु से लेकर विलोबी तक के लोगों के जो नाम मैंने लिए, ये सब महान विचारक रहे हैं और इन्होंने कहा है कि ये विज्ञान है। दूसरी ओर ऐसे विचारक हैं जिन्होंने इसे कहा है कि यह विज्ञान तो हो ही नहीं सकता। उनका कहना है कि आई मीन ये विज्ञान मानने को तैयार ही नहीं है इसे। अब इसमें कौन लोग हैं? इसमें भी उतने ही बड़े लोग हैं, उतने ही महान लोग हैं जितने कि अभी मैंने नाम गिनाए। उदाहरण के लिए आ, विज्ञान ना मानने वाले लोगों में Edmund Burke, Lowell, Maitland, Comte, ये सब बहुत बड़े विचारक रहे हुए अपने काल के। ये लोग उसे विज्ञान मानने को तैयार ही नहीं है। तो हम देखते हैं कि दो दो छोर हैं। एक इसे प्योर निश्चित रूप से विज्ञान ही मानता है और दूसरा इसे कुछ और मान ले लेकिन विज्ञान नहीं मानता।
तो इस पर थोड़ा सा विचार करने की ज़रूरत है। हम थोड़ा सा जानें कि आखिर इसके ऐसे विरोधी विचारों के कारण क्या हैं। बर्क का कहना है कि जिस प्रकार हम सौंदर्य शास्त्र सौंदर्य शास्त्र को अंग्रेज़ी में कहते हैं एस्थेटिक्स, सुंदरता, ऐसा विषय जिसमें सौंदर्य पर चर्चा की जाती है तो जिस प्रकार हम सौंदर्य शास्त्र को विज्ञान की संज्ञा नहीं दे सकते, उसी प्रकार राजनीति शास्त्र को भी विज्ञान नहीं कहा जा सकता। यह विचार एडमंड बर्क, जो बहुत ही प्रसिद्ध फिलोसोफर हुए हैं, विचारक हुए हैं और राजनीतिक विचारक के रूप में दुनिया में इनकी बहुत गहरी पैठ है, उन्होंने कहा है कि यह विज्ञान नहीं है। राजनीति विज्ञान वास्तव में विज्ञान है या नहीं, इसका उत्तर देने से पहले तो हमें समझना होगा कि विज्ञान कहते किसे हैं आखिर, विज्ञान से हमारा तात्पर्य क्या है। तो चलिए हम चलते हैं, विज्ञान क्या है इसको थोड़ा समझने की कोशिश करें। What is science? यदि हम बहुत व्यापक अर्थ में देखें, ब्रॉड मीनिंग में जानें, तो किसी भी विषय के क्रमबद्ध एवं विधिवत ज्ञान को विज्ञान कहते हैं। विधिवत ज्ञान और क्रमबद्ध ज्ञान, एक सीक्वेंशियल इंफॉर्मेशन जिसमें रहती हो, नॉलेज रहता हो, उसे एक तरीके से विज्ञान कहा जाता है। प्रोफेसर गार्नर, उनके शब्दों में विज्ञान किसी विषय से संबंधित उस ज्ञान राशि को कहते हैं जिसकी प्राप्ति विधिवत पर्यवेक्षण, अनुभव और अध्ययन के आधार पर की गई हो। यानी ये एक ऐसा विषय है, इसमें ज्ञान कैसे मिलता है? ज्ञान मिलता है पर्यवेक्षण के द्वारा, यानी व्यक्तिगत रूप से देखने के द्वारा, अनुभव के द्वारा, स्वयं के द्वारा अनुभव किया जाए और फिर उसके बाद अध्ययन किया हो, तब हमें एक तरीके से विज्ञान विषय के तहत उस विषय के अध्ययन को माना जा सकता है। साथ ही इसके तथ्य पर संबंध, वर्गीकृत और क्रमबद्ध तरीके से इनके तथ्य परस्पर संबद्ध, वर्गीकृत और क्रमबद्ध किए गए हों। यानी इसके अंतर्गत आने वाले जो भी बिंदु हैं उनका एक दूसरे से ताल्लुकात हो, एक दूसरे से संबंध हो और श्रेणीबद्ध हो।
जैसा मैंने पहले ही कहा, क्रमबद्ध होना इसका अत्यधिक आवश्यक है। एक एक इसका सीक्वेंस होता है, एक इसका ऑर्डर होता है, वही विज्ञान कहलाता है। हाँ, संक्षेप में विज्ञान के जो लक्षण हैं और उसकी जो मूल विशेषताएँ हैं क्या हैं, किसे हम विज्ञान कह सकते हैं, इसको संक्षिप्त में इसके कुछ पाँच बिंदु होते हैं। यदि कोई सा विषय इन पाँच बिंदुओं को पूरा कर रहा हो तो हम मान लें कि हाँ, यह विज्ञान का विषय हो सकता है। पहला पहला बिंदु जिसमें इसके लक्षण दिखाई दें वह है विज्ञान के सिद्धांत या नियम निश्चित तथा अटल होते हैं। निश्चित होना और अटल होना, अटल मतलब जिसमें परिवर्तन, जिस व्यक्ति व्यक्ति के साथ अलग-अलग इसकी परिभाषाएँ, अलग-अलग इसके किसी निष्कर्ष को नहीं पहुँचा जा सकता विज्ञान के विषय के अंतर्गत। तो इस प्रकार विज्ञान के जो सिद्धांत होंगे वे अटल होंगे। दूसरा बिंदु विज्ञान का है, इनके सिद्धांतों में एक रूपता होगी। एक रूपता का अर्थ वही है जो पूर्व में कहा गया है कि सभी लोगों के द्वारा एक ही निष्कर्ष पे निकला जाए। सभी जगहों में, अन्य क्षेत्रों में, अन्य व्यक्तियों द्वारा यदि कोई सा प्रयोग विज्ञान में किया जाता है या वैज्ञानिक विषय हो तो निष्कर्ष एक ही निकलेगा, एक रूपता होगी उसके निष्कर्ष में। यह विज्ञान के सिद्धांत का एक बहुत महत्वपूर्ण अंग है। साथ ही सार्वभौमिकता पाई जाती है। सार्वभौमिकता मतलब जिसमें जो सर्वश्रेष्ठ, सर्वोच्च हो, इसके ऊपर कोई दूसरा बिंदु ना हो, ऐसा विज्ञान के सिद्धांत में एक रूपता और सार्वभौमिकता की बात कही गई है। तीसरा बिंदु, विज्ञान के निष्कर्षों में निश्चितता पाई जाती है। निश्चितता यानी निष्कर्ष निकले तो वह निश्चित हो, ऐसा नहीं कि एक बार प्रयोग किया विज्ञान के विषय में, एक बार कुछ बात की वैज्ञानिक बिंदु पर और निश्चितता नहीं आ पा रही है कि आखिर इसका निष्कर्ष क्या निकलेगा, ऐसा नहीं होता। विज्ञान में निष्कर्ष, निश्चितता आना आवश्यक है और इसीलिए विज्ञान में क्या होता है, इस निश्चितता के आधार पर ही हम आगे वाले बिंदु को के बारे में भविष्यवाणी कर सकते हैं कि आगे क्या होगा। तो विज्ञान में भविष्यवाणी की गुंजाइश रहती है और उसका आधार होता है इसके निश्चित निष्कर्ष।
पांचवा और अंतिम बिंदु, विज्ञान में प्रयोग एवं पर्यवेक्षण द्वारा किसी निष्कर्ष पर पहुंचा जाता है। यानी प्रयोग बहुत अहम बिंदु है विज्ञान का, और साथ ही पर्यवेक्षण यानी स्वयं के द्वारा उसे देखा जाना, अनुभव किया जाना, यह अत्यावश्यक है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि विज्ञान के सामान्य लक्षण और मूल विशेषताओं में निश्चितता, अटलता, एकरूपता, सार्वभौमिकता और सत्यता की जांच और उसके साथ ही भविष्यवाणी की संभावनाएं और अंतिम प्रयोग और पर्यवेक्षण का होना जिसके आधार पर निष्कर्ष पर पहुंचना, ये बिंदु किसी विषय को विज्ञान के विषय के तहत लाते हैं जो इन बिंदुओं को पूरा करते हैं। राजनीति शास्त्र की जो प्रकृति है या उसका जो स्वरूप है उसको स्पष्ट रूप से तो तभी समझा जा सकता है जब हम इसके विज्ञान एवं कला दोनों रूपों को पक्ष और विपक्ष में देखें। सोचने की बात है, विज्ञान के रूप में राजनीति शास्त्र को देखें और साथ ही कला के रूप में भी, साइंस के रूप में और ह्यूमैनिटीज के एक विषय के रूप में इसका पक्ष और इसका विपक्ष दोनों पर अपना मत रखें। दोनों दृष्टि से, दोनों दृष्टिकोण से इस पर विचार विमर्श करें, तब जाकर हम राजनीति विज्ञान के सही स्वरूप को, सही प्रकृति को हम समझ सकते हैं। जो ऊपर जो मानदंड हमने बताए हैं, इनके आधार पर अब हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि राजनीति विज्ञान इन मानदंडों पर, ये ऊपर दिए गए पांच मानदंडों पर कहां तक खरा उतरता है, कितना इन पांच बिंदुओं के निकट है, क्या वह सभी पांचों बिंदुओं को छूता है या इनमें से किसी बिंदु पर वह खरा नहीं उतरता, और यदि नहीं उतरता तो इसके मायने क्या हैं, इसके अर्थ क्या हैं, ये अब हम जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि हम समझें कि राजनीति विज्ञान विज्ञान है, इसके पक्ष में क्या तर्क दिए जाते हैं। विज्ञान की जब बात करते हैं तो विज्ञान का अर्थ क्या है, विज्ञान किसे बोलते हैं, विज्ञान का अभिप्राय क्या है, मायने क्या। विज्ञान, विशेष ज्ञान। ये जब विशेष ज्ञान की बात होती है तो उसमें कुछ ऐसे बिंदु आते हैं कि ये क्रमबद्ध ज्ञान होता है, हमेशा एक डेवलपमेंट रहता है, इवोल्यूशन रहता है, जो नियमित पर्यवेक्षण और परीक्षण, स्वयं से देखा जाए और जिसका प्रैक्टिकल किया जाए, अनुभव किया जाए, उसके अध्ययन से जो उत्पन्न होता है वह विज्ञान कहलाता है। It is a systematic observation and experience. ऐसा विज्ञान का जो दायरा है वह है। उसी के माध्यम से जो प्राप्त होता है उसे हम विज्ञान कहते हैं और इस दृष्टि से राजनीति विज्ञान जो है वह विज्ञान माना जा सकता है। राजनीति विज्ञान को विज्ञान मानने के पक्ष में जो तर्क दिए जाते हैं, थोड़ा उनको बिंदुवार थोड़ा देखें। उनका कहना होता है इन विचारकों का कि राजनीति विज्ञान में भविष्यवाणी संभव है, जो विज्ञान के लिए बहुत आवश्यक एक तत्व है कि विज्ञान वह विषय है जिसमें भविष्यवाणी की जा सके, राजनीति विज्ञान में वो संभव है। ऐसे ही राजनीति विज्ञान में दूसरा बिंदु है सही निष्कर्ष पर पहुंचा जा सकता है। तीसरा, मानव स्वभाव में भी स्थिरता रहती है, क्योंकि राजनीति विज्ञान का ताल्लुक मानव स्वभाव से है, मानव उसका केंद्र है। तो इनका कहना है, इनके विचारकों का, कि राजनीति विज्ञान से जुड़ा हुआ जो केंद्र है मानव, मानव के स्वभाव में भी तो स्थिरता रहती है और साथ ही एक रूपता भी होती है, तो फिर यह विज्ञान की श्रेणी में आएगा। चौथा बिंदु जो इनका है कि राजनीति विज्ञान एक व्यवस्थित ज्ञान है, इट्स एन ऑर्डरली साइंस, इसमें इसका एक अपनी व्यवस्था है। पांचवा बिंदु कि कार्य और कारण में संबंध है। विज्ञान जो है वो हमेशा कार्य, कारक, कारण इसकी बात करता है। इस पर विस्तार से हम आगे बात करेंगे। तो इनका कहना है इन विचारकों का कि राजनीति विज्ञान विज्ञान इसलिए है क्योंकि इसमें भी कार्य और कारण के बीच में गहन संबंध है। जो प्रयोग होते हैं राजनीति विज्ञान के लिए, राजनीति विज्ञान के विषय के तहत जो प्रयोग किए जाते हैं वे सब वैज्ञानिक प्रयोग हैं, तो इसलिए भी ये खरा बैठता है विज्ञान के परिभाषा के तहत। और अंतिम बिंदु जो इसके पक्ष में, इसे विज्ञान कहने के पक्ष में विचारकों द्वारा दिया जाता है, वो ये है कि ये सर्वमान्य तथ्यों को पाया जाता है। दूसरे शब्दों में इसमें ऐसे तथ्य, इसमें जो निष्कर्ष निकलते हैं वे सर्वमान्य हैं, सभी जगह वह वही रहेंगे तथ्य, वही पर, वही निष्कर्ष निकलेंगे। तो इस प्रकार इन आठ नौ बिंदुओं के आधार पर विचारकों का कहना है, विचारकों के एक समूह का कहना है कि राजनीति विज्ञान विज्ञान ही है।
अब एक दूसरा जो ग्रुप है जो कहता है कि राजनीति विज्ञान विज्ञान नहीं है, यह नेचुरल साइंस नहीं है, it is not a science. आखिर उनके पीछे क्या, मैटलैंड, मैंने जो पूर्व में बताया, मैटलैंड और आ, बकेल, ये इसमें सबसे प्रसिद्ध हैं। मैटलैंड ने तो यहाँ तक कहा कि जब मैं आ, किसी ऐसे प्रश्न पत्र को देखता हूँ जिसके ऊपर लिखा रहता है शीर्षक में राजनीति विज्ञान, तो मुझे प्रश्नों को देखकर नहीं बल्कि उसके शीर्षक को देखकर बड़ा दुख होता है। मतलब मैटलैंड तो बहुत ही आ, आलोचना के साथ राजनीति विज्ञान को विज्ञान नहीं मानता और कहता है कि इसका शीर्षक राजनीति विज्ञान स्वयं में बड़, मुझे बड़ा दुखी कर देता है ये शीर्षक। दूसरी ओर बकेल का क्या कहना है? बकेल ने कहा है कि ज्ञान की वर्तमान अवस्था में आज जो स्थिति है ज्ञान की, राजनीति विज्ञान का विज्ञान होना तो दूर, वो तो कला में भी सबसे पीछे, सबसे फिसड्डी है। तो आप सोच सकते हैं कि राजनीति विज्ञान के स्वरूप को लेकर, ये विज्ञान है या कला, इसको लेकर कितना विरोधाभास है, कितने विरोधी विचार। बकेल विज्ञान तो दूर बल्कि कला में भी यह सबसे पीछे, सबसे निम्न श्रेणी का विषय हो सकता है, सबसे पिछड़ी कला हो सकती है। राजनीति विज्ञान की वैज्ञानिकता के विपक्ष में तर्क, अर्थात राजनीति विज्ञान विज्ञान नहीं है, जैसा कि मेटलैंड और बकेल आदि ने कहा है, तो अपनी बात के पक्ष में उनका क्या कहना है, विज्ञान क्यों नहीं है? तो उन्होंने कुछ ऐसे आठ बिंदु उन्होंने भी दिए हैं। पहला कि यह सर्वमान्य सिद्धांत का अभाव है, अर्थात ऐसे सिद्धांत जो सभी को मान्य हों, सभी जगह बराबर हों, माने जाएं, इसका इसमें स्पष्ट अभाव है। दूसरा, जहां विज्ञान के पक्ष में लोगों ने कहा कि इसमें पर्यवेक्षण और परीक्षण और उससे निकले हुए निष्कर्ष समान होते हैं, इन विचारकों का कहना था कि पर्यवेक्षण और परीक्षण का इसमें स्पष्ट अभाव है। ऐसे वैज्ञानिक परीक्षण और पर्यवेक्षण इसमें संभव नहीं है, जैसा कि विज्ञान की परिभाषा के तहत परिभाषित किया गया है। तीसरा इनका कहना है कि कार्य और कारण इसमें आवश्यक नहीं कि संबंध हो। जरूरी नहीं कि हर बार उस किसी कार्य के वही कारण हो, अलग-अलग कारण हो सकते हैं। और जगह, स्थिति, समय, काल आदि के आधार पर सब बदल जाते हैं। तो इसलिए तीसरा तर्क, राजनीति विज्ञान के विज्ञान कहने के विपक्ष में तीसरा तर्क है कि कार्य कारणों में कोई संबंध नहीं पाया गया। चौथी बात है कि मानव का परिवर्तनशील होना। एक और जहाँ दूसरे विचारक कहते थे कि मानव का स्वभाव स्थायी है, मानव का स्वभाव एक जैसा रहता है, उसमें एक रूपता होती है, स्थायित्व रहता है। विपक्ष में तर्क देने वालों का कहना है मानव का स्वभाव स्थायी नहीं है, वह परिवर्तनशील है। विभिन्न कारणों से, विभिन्न परिस्थितियों में उसका स्वभाव बदल जाए। पांचवा बिंदु, इसमें भविष्यवाणी का भाव है और निश्चित सत्य का भाव है। राजनीति विज्ञान भविष्यवाणी नहीं कर सकता। राजनीति विज्ञान के अध्ययन से किसी प्रकार की भविष्यवाणी करने का जोखिम नहीं लिया जा सकता और इसलिए उसे वैज्ञानिक विषय नहीं माना जा सकता। इसलिए राजनीति विज्ञान विज्ञान नहीं है। छठवां बिंदु, राजनीति विज्ञान कोई माप तौल वाली चीज़ नहीं है, जिसे नापा जा सके, जिसे तौला जा सके, जिसे आंका जा सके। इसके कोई ऐसे पैमाने नहीं हैं। तो ऐसे पैमानों की अनुपस्थिति में, स्थिर पैमानों की अनुपस्थिति में इन विचारकों के अनुसार राजनीति विज्ञान विज्ञान कहलाने से कोसों दूर है। और सातवां बिंदु, सुनिश्चित अध्ययन पद्धति का अभाव है। राजनीति विज्ञान, जैसे विज्ञान में एक क्रमिक, एक क्रमशः, एक एक, एक पद्धति है पढ़ने का, एक शैली है उसके अध्ययन की, एक प्रक्रिया है, उसमें एक, एक सिस्टम है। राजनीति विज्ञान में ऐसा नहीं है, ऐसा इन विचारकों का कहना है। कम से कम आज की तारीख में राजनीति विज्ञान में सुनिश्चित अध्ययन पद्धति का अभाव होना राजनीति विज्ञान को विज्ञान कहलाने से वंचित करेगा। और अंतिम बिंदु जो इनके पक्ष में है या राजनीति विज्ञान को विज्ञान कहलाने के विपक्ष में है, वह है निष्पक्षता का अभाव। राजनीति विज्ञान के जो निष्कर्ष हैं या राजनीति विज्ञान में जो व्यवहार है, ऑब्जर्वेशन है, जरूरी नहीं वो निष्पक्ष हो। वह कई तत्वों से उसके परिणाम, उसकी परिभाषा, उसके प्रकारक प्रकारक कई कारणों से प्रभावित हो सकते हैं। तो इस प्रकार इन आठ बिंदुओं के आधार पे मेटलैंड और अन्य विचारकों का कहना है कि राजनीति विज्ञान विज्ञान तो कतई नहीं है। और किल ने तो कहा है कि ये बल्कि एक तरीके से कला भी नहीं है कि यदि कला में भी इसे लाया जाए तो उसमें सबसे पिछली श्रेणी में आने वाला विषय है।